आज की वीडियो भारत के रेल मंडल एवं उनके मुख्याले तथा रेल परिवहन के बारे में हैं तो आईए हम जानते हैं रेल परिवहन के बारे में भारती रेल एसिया की सबसे बड़ी तथा विश्व की दूसरी सबसे बड़ी रेल विवस्था है भारत में सर्व प्रथम रेलवे वस्था की शुरुआत अप्रेल 1853 एस्वी में मुंबई से थाने के बीच प्रारम हुई थी जिसमें 34 किलोमीटर की दूरी ताई की गई थी विस्व की सबसे पहली रेलगाड़ी 1825 एस्वी में इंग्लाइन के लिवरपूल से मैंचेस्टर के बीच चली थी भारती रेलवे बोर्ड की स्थापना मार्च 1905 एस्वी को की गई थी भारती रेल का राष्ट्रिय करण 1950 एस्वी में हुआ रेल वित को वर्ष 1925 एस्वी के बाद एटवर्थ कमेटी की सिफारिश पर सामान्य राजस्व से अलग किया गया भारती रेल प्रशाशन तथा प्रबंधन की जिम्मेदारी रेलवे बोर्ड पर है रेलवे को 17 मंडलों में बाटा गया है प्रतेक मंडल का प्रधान महा प्रबंधक होता है भारती रेलवे को पहले 9 मंडलों में बाटा गया था रारत की प्रम्खु रेल मंडल और उनकी मुख्यालय इस प्रकार है उत्तर रेलवे रेल मंडल जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में है दक्षिन रेलवे रेलमंडल जिसका मुख्यालाय चेननाई में है मध्य रेलवे रेलमंडल जिसका मुख्यालाय मुंबई सेंट्रल में है दक्षिन पूर्व रेलवे रेलमंडल जिसका मुख्यालाय कोलकाता में है उत्तर पूर्वी सेंट्रल रेलवे रेलमंडल जिसका मुख्याला माले गाउं में हैं। उत्तर पूर्वे रेलमंडल जिसका मुख्याला में हैं। रेलमंडल जिसका मुख्याला में हैं। पहिया बनाने का कारखाना च्छपरा बिहार एवं रेल कोच फैक्टरी राइबरेली उत्तर प्रदेश में स्थापित किया गया है। रेलमंडल जिसका मुख्याला में रेलमंडल जिसका मुख्याला में हैं। झाल जिसका मुख्याला में।